Hi guys, welcome back to my channel Richa Mehra shorts. और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ आलू मटर गोभी की सब्ज़ी की recipe. तो सबसे पहले लेते हैं हम गोभी। गोभी के जितने भी पत्ते होते हैं वो मैंने निकाल के अलग कर दिया है। अब गोभी को हमें चेक करना है कि उसमें कोई कीड़े तो नहीं है, क्योंकि आजकल के सीज़न में गोभी में कीड़े बहुत जल्दी लग जाते हैं, तो इसीलिए गोभी को चेक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। और गोभी को चेक करने के बाद आप अगर गोभी की साइज़ बड़ी रखना चाहते हैं तो आप बड़ी कट कर लीजिए, और अगर छोटी रखना चाहते हैं तो आप छोटी भी कट कर सकते हैं। गोभी कट करने के बाद अब मैं जल्दी जल्दी से मटर भी छील लेती हूँ। अभी विंटर आ चुका है तो मटर भी आपको मार्केट में ताज़े ताज़े मिल ही जाएंगे, तो हम यहाँ पे फ्रेश मटर ले रहे हैं। गोभी, मटर, आलू की सब्ज़ी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं कि आप कितनी सारी सब्ज़ियाँ बनाना चाहते हैं। वैसे तो मटर पहले से छील के रख लेना चाहिए था, बट मैं मटर छीलना भूल गई, इसीलिए मैं गोभी के साथ ही मटर छील रही हूँ। और यहाँ पे मेरे मटर छिल चुके हैं। मैं सिर्फ दो ही लोगों के लिए सब्ज़ी बना रही हूँ, इसीलिए मैं सब्ज़ी की क्वांटिटी थोड़ी कम रख रही हूँ। तो यहाँ पर सिर्फ लिया है मैंने दो आलू। दोनों आलू को भी मैं छील के अच्छे से कट कर लूँगी। आप आलू की साइज़ भी अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैं सारी सब्जियों को एक ही साथ कट करती हूँ और एक ही साथ इसे वॉश कर देती हूँ। गोभी, आलू या मटर को अलग से फ्राई करने की ज़रूरत नहीं होती है, तीनों एक साथ भी आप फ्राई कर सकते हो। इसलिए अलग-अलग बर्तनों में कट ना करते हुए मैं सबको एक ही साथ ही कट कर देती हूँ। और आप देख सकते हो कि मैंने जल्दी जल्दी से आलू छील के उसे कट भी कर दिया है। अब यहाँ पर ले रही हूँ मैं सिर्फ एक प्याज। अगर आपको ज़्यादा प्याज सब्ज़ी पे डालना है तो आप ज़्यादा प्याज ले सकते हो, बट मैं सब्ज़ी की क्वांटिटी के हिसाब से सिर्फ एक ही प्याज ले रही हूँ। और इसे अच्छे से छील के मैं गोभी मटर आलू के साथ ही रख दूँगी। अब यहाँ पर लिया है मैंने सब्ज़ी में डालने के लिए तीन चार हरी मिर्चियाँ और लिया है मैंने सिर्फ दो टमाटर। अब इन सबको साथ में बहुत ही अच्छे से वॉश कर देंगे। मैंने सब्जियों को धोने के बाद टमाटर, प्याज और मिर्ची को अलग कर लिया है और इन्हें बहुत ही अच्छे से फाइन चॉप कर लिया है। अब डालेंगे कढ़ाई में तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें डालना है हमें थोड़ी सी राई। राई डालने के बाद हमें डालना है जीरा और जीरा के बाद हमें डालना है थोड़ा सा हींग।
तीनों को बहुत ही अच्छे तरीके से तड़कने देना है। उसके बाद हम डालेंगे इस पे प्याज, करी पत्ता और मिर्ची, जो कि हमने पहले से ही कट करके रखा था। प्याज को तब तक के हमें भूनना है जब तक कि प्याज का कलर थोड़ा सा गोल्डन ना हो जाए। प्याज को बहुत ही ज़्यादा ब्राउन होते तक के भूनने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि वो गोभी, मटर, आलू की जो सब्ज़ी होती है उसके साथ भी फ्राई होती है, इसीलिए प्याज को हल्का सा ही सेक लगाना पड़ता है। उसके बाद डाल दिया मैंने गार्लिक और जिंजर पेस्ट। अब हम सबको बहुत ही अच्छे से फ्राई होने देंगे। फ्राई होने के बाद हमें डालना है गोभी, मटर, आलू जो हमने वॉश करके रखा हुआ है। तेल में सब्जियों को डालने के बाद हम बहुत ही अच्छे से सब्जियों को मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर ढक के रख देंगे ताकि सब्जियां तेल के साथ थोड़ा सा फ्राई हो जाए। थोड़ा सा फ्राई करने के बाद अब हम इसमें पूरे जितने भी मसाले हमें सब्जियों में डालने हैं वो हम एक साथ ही डाल देंगे। तो सबसे पहले मैं सब्ज़ी में डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, उसके बाद डालूँगी मैं मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, नमक और सबसे मेन होता है गरम मसाला। कुछ लोग सब्ज़ी बनने के बाद गरम मसाला डालते हैं, बट मैं सारी सब्ज़ियों में गरम मसाला पहले ही डाल देती हूँ। जैसा कि मैंने पहले भी आप लोगों को अपने recipe vedio पे बताया है कि सब मसालों का अपना अलग से ऑयल होता है, टेस्ट होता है, जो कि सब्ज़ी बनने के बाद नहीं आता है। सब मसाले डालने के बाद आपको सब्ज़ी को बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद कुछ देर के लिए ढक के रख देना है। आपको सब्जियों को पकने तक का वेट करना है, इसीलिए बार-बार आपको चम्मच चलाते रहना है और देखते रहना है कि सब्जियां पकी है या नहीं। तो आप देख सकते हो कि मैं भी बार-बार चेक कर रही हूँ कि गोभी और आलू अच्छे से पका है या नहीं। सब्जियों के पकने के बाद आपको डाल देना है टमाटर, जो आपने पहले से ही कट करके रखा हुआ है, और फिर सिर्फ दो मिनट के लिए ढक्कन लगा देना है ताकि टमाटर भी अच्छे से गल जाए। अगर आप आलू मटर गोभी की सूखी सब्ज़ी खाना चाहते हैं तो आपकी सब्ज़ी बनके रेडी हो चुकी है। और मुझे थोड़ी सी तरी वाली सब्ज़ी चाहिए, इसलिए मैंने सब्ज़ी पर थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से ही पकने दिया है, जिसके बाद आप देख सकते हो कि सब्ज़ी का कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आया था और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था।